जब भी आप thermodynamics पढ़ेंगे तो सबसे पहले यह कुश्चन आता है कि आप thermodynamics क्यों पढ़ना चाते हैं ठीके कुश्चन पहला यह आता है वाई क्या कारण है क्या application है क्या जरूवत पढ़े thermodynamics की तो अपना जितना भी system चल रहा है उनमें कहीं ना कहीं thermodynamics involved है जैसे अगर हम देखें कि thermodynamics है क्या तो यह study होती है transformation of one form of energy to the another form of energy मलब energy के किसी एक रूप से दूसरे रूप में जो transformation होता है परिवर्तन होता है वो हम thermodynamics में study करते हैं ठीके तो जैसे कि अगर हम देखना चाहें हमारे पास energy की कितनी forms होती है electrical energy, mechanical, chemical, thermal, nuclear और बहुत ज़्यादा और भी sound energy काफी energies की form होती है ठीके तो किस तरीके से आप एक form को दूसरी form में convert कर सकते हो वो होता है आपका thermodynamics में उसकी study करते है ठीके जैसे अगर हम thermodynamics की application देखें तो application में सबसे पहले हम देखेंगे जितने भी type के वैकिल्स हैं जितने भी type के वैकिल्स चलते हैं उनमें क्या होता है कि आप जो भी उसमें petrol डला रहे हैं, diesel डला रहे हैं उसमें जो fuel आप डला रहे हैं वो burn करता है, किसी chemical reaction के तुरू वो burn करता है वो क्या करेगा, एक energy, एक heat generate करेगा और वही energy transfer होके जाती है, उस वैकिल को मूख करानी में मतलब उसकी जो fuel energy है या जो उसकी chemical energy है वो convert हो जाती है mechanical energy में ठीके, जैसे अगर हम बात करें air conditioners हमारे घर में जो AC होते हैं हम क्या करते हैं, कि power देते हैं मतलब हम electric energy दे रहे हैं उसमें और फिर AC क्या करता है, वो work करता है और हमको ठंडी हवा देता है तो उसमें भी आपका energy, electric energy दूसरी form में convert हो रही है उसी type से आपका refrigerator, इसमें भी आपकी electric energy का दूसरी energy में conversion होता है, ऐसे ही आपके nuclear plants और solar plants ठीक है, ओके, अब क्या हुआ कि thermodynamic study, आप जो thermodynamic study करते हैं वो study होती है system model waste मतलब work on system model, system model मतलब जिसको आपको study करना है उसको आप एक system consider करो और remaining जो भी part है, वो सारा का सारा surrounding में आ जाएगा जैसे अगर हम बात करें कि आपके kitchen में मान लीजे gas cylinder है और आपको देखना है कि वो gas cylinder में कौन सी gas भरी है, pressure का क्या effect हो रहा है, volume का क्या effect हो रहा है या आपको कुछ भी investigation करना है उस cylinder की अंदर तो वो cylinder आपका system हो गया और आपका जो surrounding जैसे कि आपका पूरा kitchen, आपका room या भार का environment ये सारे के सारे उसके लिए surrounding हो गए मतलब जिस system पर आप study कर रहे हैं उसको छोड़के पूरा पूरा universe उसके लिए जिस surrounding हो जाता है ठीके, तो क्या कहते है system, system आप किसे बोलेंगे the part of universe that is under observation, पूरे universe का बो part जो observation में आया हुआ है जैसे एक बहुत चोटा example आप ले सकते हैं कि आपके room में मान लीजिए AC लगा हुआ है ठीके, तो आपका ये जो AC है, मान दीजिए आपके बड़े से room में ये AC लगा हुआ है छोटा सा, तो आपका ये जो AC है जिस पर आप investigation कर रहे हैं कि इसमें कैसे process हो रहा है, कैसे ठंडी अर्भान निकल रही है इनर्जी का transformation, one form to another कैसे हो रहा है, तो ये AC आपका system है, उसके लगाव आपका room, पूरा का पूरा आपका पूरा जितना भी environment है, सब universe है, I mean surrounding है, ठीके, ओके, तो अब type of system कौन से होते हैं, देखिए, जिस तरीके का transformation हो रहा होता है, उसके basis पे, on the basis of mode of transformation, transformation के mode of के basis पे, कि transformation किस type का हो रहा है, system को कुछ parts में classify किया गया है, जैसे कि closed system, open system, isolated, ठीके, लेकिन अभी फिलाल हम बात करेंगे, closed system and open system, ठीके, generally जो lab में जो reactions होती है, या lab में हम जो experiment करते हैं, या जो system को हम अभी study करेंगे, जिनका work पढ़ेंगे, entropy पढ़ेंगे, वो सार system हम पढ़ेंगे, closed system, closed system, closed system इसलिए हो जाता है, क्योंकि जैसे आप chemical या कोई भी reaction करा रहे हैं, तो closed system, अभी आप आगे देखेंगे, closed system हम क्यों study करते हैं, क्योंकि इसमें cable work और heat यही involved होते हैं, इनना matter involved नहीं होता, क्योंकि matter जब involved होने लग जाता है, number of moles involved होने लग जा जाती है, क्योंकि आपका जो system का जो variable है वो उस पर भी dependent होने लग जाएगा, तो आपके लिए calculations complicated हो जाईए, तो इसलिए generally closed system के study की जाती है, अब है आपका system, मतलब closed system और एक है आपका open system, इनको समझने के लिए हम ऐसे समझ सकते हैं, मान लीजे कि आपने किसी वीकर में, य तो जब आप उसको gas के burner पर रखेंगे, तो आपके बास दो option है, पहला आप उसे lid के साथ रखें, और दूसरा उसे without lid रखें, ठीक है, अगर आपने उसे lid के साथ रखा, मतलब आपने उस pot को cover कर दिया है, तो वो edge एक closed system काम करेगा, लेकिन अगर आपने उसे without lid रखा है, मत मतलब खुला हुआ है बरतन, तो वो open system हो गया, देखिए, closed system में क्या होता है, केवल energy transfer होता है, केवल केवल energy transfer होता है, इसमें matter transfer नहीं होता, मान लीजिए, आपने उस pot में पानी बरके रखा है, ठीक है, तो आपका जो pot है, वो system हो गया, remaining surrounding हो गया, वो पानी क्या हुआ, ब आपने temperature increase किया, आपने wonder on किया, temperature increase किया, molecules के बीच की kinetic energy increase होई, और जो surface पे जो पहले molecules थे वो vapor form में convert हो गई, तो क्या हुआ कि आपका matter, देखो, आपकी heat तो transfer हो रही है, क्योंकि आपका बरतन भी गरम हो रहा है, आपके बहार, आपको उसके आस-पास का environment पे आपको गरम मह उसमें बो भी transfer हो रहा है, मतलब आपका matter जो है बो भी transfer हो रहा है, तो यह था आपका open system, लेकिन यही अगर आप उसको lid लगा देते हैं, cover कर देते हैं, तो उसमें क्या होगा, कि पानी transfer नहीं होगा, तो आपका matter transfer नहीं होगा, वो हो जाएगा आपका क्या, close system, तो जब केवल इनर्जी ट्रांसपर हो, मैटर डज नोट ट्रांसपर, मैटर ट्रांसपर ना हो तो वह क्लोज सिस्टम हो गया है, लेकिन अगर आपका मैटर और इनर्जी दौनों ट्रांसपर होती है, तो वह आपका ओपन सिस्टम हो गया है, ठीके, ओके, तो अब हम यह देखते हैं, कि आपका closed system है, इसमें केवल energy transfer होई, मतलब work और heat, केवल दो चीज़ें इसमें involved हुआ, क्या work और heat, ठीक है, मतलब W और Q, ठीक है, W बराबर होता है, minus PDV, और Q बराबर होता है, TDS, तो जब भी आप closed system की study करेंगे, तो आपको 4 variables पढ़ने पढ़ेंगे, 4, pressure, volume, temperature and entropy, ये चीज आपको कैसे पता चला, आप closed system दमाग में imaging कीजिए, उससे energy transfer होती है, ये imaging कीजिए, energy transfer में केवल work और heat involved होती है, ये सोचिए, work minus PDV, heat, TDS, मतलब PVTS, 4 variables आपके यहाँ पे introduced हो गए, मतलब जब भी आप closed system पढ़ेंगे, तो आपको pressure, volume, temperature and entropy इनका ध्यान रखना पढ़ेगा, since हम lab में जो experiment करते हैं, pressure कोई दिक्कत बाली बात नहीं होती है, बन ATM pressure जो surrounding में चली रहा है, आपको extra effort नहीं करना पड़ता, volume, जो system आप ले लेते हो, उसका volume भी आप recite कर लेते हो, temperature को आप easily control कर सकते हैं, इस वजए से closed system की study generally labs में होती है, क्योंकि ये जो variables होते हैं, ये बह 5 variables पर depend कर जाएगा आपका, W की वजए से PV आ गए, heat की वजए से आपका TS आ गया, और N इसमें एक extra variable है, क्योंकि open system matter भी change होता है, ठीक है, ओके, तो अब ये वही conclusion है, जो मैंने आपको explain किया, just अभी, कि किस तरीके से ये 4 variables involved होते हैं, closed system में, और किस तरीके से open systems में 5 variables involved होत पर एक टाइप का defined thermodynamics, तो आप बहुत एजली बता देंगे, कि thermodynamics is the conversion of the energy from one form to another form, जैसे chemical energy का mechanical energy में change, इसके example हम खुदी हैं, अगर आप किसी भी human beings की बात करें, आप खाना खाते हैं, आप food ले रहे हैं, ठीके, food मैंसे जो भी glucose था, वो डिकंपोज हुआ, उसने energy generate की, और वो energy आपको मिली जिसकी वज़े से आप चल पा रहे हैं, आप mechanical काम कर पा रहे हैं, राइट, चाहे आप जो बोल रहे हैं, या मैं बोल रही हूं, तो वो sound energy में भी convert हो रहा है, आपका chemical energy, बहुत सारे examples हो सकते हैं, लेकिन आप खुद को एजे system consider करके भी इसमें सोच सकते है ठीक है, आप electric energy to mechanical energy, जो मैंने आपको बताया, जैसे आप अपना fan ले ले लिजे room का, आप AC ले ले लिजे, fan जो भी light आपने दिया, electric energy आपने दी और fan जो चल रहा है, वो mechanically काम कर रहा है, मतलब, mechanical energy generate कर रहा है, okay, now chemical energy to mechanical and heat energy, कोई भी काम होता है, तो उसमें बर्क में पूर chemical energy में convert करता है, लेकिन कहीं न कहीं वो गरम भी होता रहता है, तो उसमें heat energy जायतर चीजों में generate होती ही है, ठीक है, इस तरीके से आप देखे, ये देखिया, electric energy to radiant and heat energy, इसके लिए आप अपना lamp systems हो सकते है, कोई भी light, bulb, या फिर कोई भी ऐसा जो आपको रोस्नी दे रहा ह क्योंकि आपको light मिल रही है उससे, radiation निकल रहा है, तो वो radiant energy में generate हो रहा है, और वो भी गरम हो जाता है, बलब भी गरम होता है, कोई भी system है, तो उसमें heat energy भी साथ में निकलती है, तो ये conclusion था, thermodynamics को आप कैसे define करेंगे, इसके application क्या है, वो मैंने आपको यहाँ पे clear किया, next मैंने आपको system बता दिये, system में क्या था मैंने आपको बताया, कि system मतलब क्या है कि substance या फिर mixture of substances, in which changes occurs, मतलब हुए substance या substance का ऐसा mixture, जो under investigation है और जिसमें changes हो रहे हैं, उसे क्या कहेंगे, thermodynamic system, ठीक है, जैसे अगर आप इसको देखिए, ये कोई एक वीकर है, जिसमें आपन के वह और के सील ले लिया है, इन दोनों का reaction होना है, ठीक है, तो इस system के अंदर, reaction होती रहेगी, तो ये आपका क्या हो गया system, उसके बाद ये जो भार का portion है, इस portion, भार का, ये आपका surrounding हो गया, इसके अलावा आप किसी भी portion को ठालो, उसके left में ले लो, उसके right में ले लो top में ले लो, bottom में ले लो, सारा का सारा आपका क्या है, surrounding, उसके अलावा, एक term more आता है, वो होता है, boundary, boundary क्या होता है, ये real भी हो सकती है, imaginary भी हो सकती है, मतलब ऐसा, आपका ऐसा region, जो system and surrounding को distinguish करे, differentiate करे, या फिर सेपरेट करे, ठीक है, जैसे कि आपका gas cylinder है, ये real boundary है, क्यो ठीक है, या फिर आपका AC है, AC का जो plastic body वना हुआ है, वो उसकी real boundary है, क्योंकि real boundary मतलब आप उस boundary को देख पा रहे है, visualize कर पा रहे है, ऐसे कुछ system ऐसे भी होते है, जिनकी boundary आपको imagine consider करनी पड़ती है, कि मान के चलना होता है, कि हमें दिखाई नहीं दे रही है, लेकिन कहीं कि इसकी boundary है, उसे imaginary boundary बोलते हैं, ठीक है, तो boundary के भी आपने दो तरीके देख लिए, system को define कर लिया, surrounding क्या होता है, वो देख लिया, ठीक है, तो यही वो conclusion है, कि surrounding क्या होता है, universe का बो portion, जो under investigation है, that is system, उसकी अलावा जो भी universe में है, सारा का सारा surrounding है, boundary क्या है, region और interface separating system and surrounding is called boundary this is definition, ठीक है, जो मैंने भी आपको explain किया, ओके, तो type of systems को एक बार देख लेते हैं, मैंने तीन type बताया, open, close and isolated, open system मैंने आपको बताया, तो मान लीजे, यह कोई liquid fill हो रखा है, और उसके बेपर, उसके बेपर बन रहे है, ठीक है, मान लीजे, आपने बरतन को आदा फिल किय तो बेपर आपको बरतन के ऊपर तक मैसूस होंगे, जब गरम हो जाएगा, या उसमें जब बेपर बनने, start हो जाएंगे, ठीक है, तो क्या हुआ कि इसमे, open system में, तो heat, action heat, मतलब energy transfer हो रहा है, और metal भी transfer हो रहा है, तो यह बात आपको दिमाग में लखनी पड़ेगी, कि system म और delta M भी not equal to 0, मतलब, जो आपका E है, energy, जब आप investigation स्टार्ट करने वाले थे, उस time पे, और investigation करने के बात, यह दोनों जो E energy है, वो change हो जाएगी, मतलब अगर आप delta E निकालें, final minus initial, तो वो 0 नहीं होगा, क्योंकि अब वो अलग-अलग है, देखिए, delta E मतलब हो गया, delta E म system है, जिसमें आपका final E change हो गया है, वो मतलब E final is not equal to E initial, तो delta E आपका 0 नहीं होगा, तो इस वज़े से delta E not equal to 0, since open system में matter भी तो transfer हो रहा है, तो matter भी before investigation and आपका investigation matter भी अलग-अलग होगा, मान दीजिए, आपने पहले 100 ml वाटन लिया था, लेकिन जब वेपर बन के, जब open system आपने time के बाद देखा, तो आपका 50 ml वचा बागी पानी उडग गया, तो आपका matter भी तो अलग-अलग है, इसलिए आपका M final और M initial बरावर नहीं है, तो इस वज़े से delta M भी not equal to 0, अगर आप close system की बात करते हैं, तो इसमें energy तो transfer होती है, तो delta E not equal to 0 है, लेकिल delta M is equal to 0, म अब आप बात करते हैं, isolated system, isolated system के लिए आप सोच सकते हैं, अपना thermos, मतलब ऐसा thermos जो सच में isolated system का काम करें, क्योंकि कुछ-कुछ thermos में एक time interval के पाद आप जो चाय या coffee रखते हैं, वो ठंड़ हो जाता है, या खराब हो जाता है, खराब होना is another factor, बट जो ठंड़ हो जा अच्छा है, तो आप यह देखेंगे, कि ना तो उसमें heat transfer होती है, मतलब ना तो उसमें energy transfer होती हो, ना इसमें matter, तो उसमें delta E और delta O, delta E और delta M, डौन और इस कल्टु 0 होगा, ठीक है, so यह था आपका thermodynamics का introduction, ठीक है, so that's all for today, thank you very much.